Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
नमस्कार, Bihar Tak देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रोहित सिंह। आज बड़ा सवाल में दरअसल बिहार की राजनीति में इन दिनों परिवारवाद को लेकर जो वार पलटवार चल रहा है उसको लेकर है, और खासकर जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi लगातार परिवारवाद को बड़ा मुद्दा बनाते जा रहे हैं और बिहार में परिवारवाद जो है अब एक बड़ा कह सकते हैं मुद्दा बन चुका है लोकसभा चुनाव में। इसको लेकर ऐसा लगता है कि लालू परिवार में कहीं ना कहीं बौखलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है, क्योंकि लालू की सबसे बड़ी बेटी और इस बार पाटलिपुत्रा लोकसभा सीट से तीसरी बार चुनावी मैदान में उतरने वाली मीसा भारती ने प्रधानमंत्री Narendra Modi पर बड़ा हमला बोला है और मीसा भारती ने एक तरीके से चेतावनी दी है कि अगर इन चुनावों में, यानी कि लोकसभा चुनाव में अगर इंडी गठबंधन की सरकार बन जाती है तो फिर प्रधानमंत्री मोदी समेत BJP के कई बड़े नेता जो हैं वो जेल के सलाखों के पीछे होंगे। मीसा भारती के इस बयान के बाद बिहार की राजनीति में भूचाल आ गया है और तमाम जो है BJP के बड़े-बड़े नेता हैं वो अब लालू परिवार पर हमलावर हैं। दरअसल परिवारवाद जिस तरीके से मुद्दा बनते जा रहा है उसको लेकर लगातार लालू परिवार पर सवाल खड़े हो रहे हैं और खासकर दो दिन पहले जब आधिकारिक रूप से ये घोषणा कर दी गई कि इन चुनावों में लालू परिवार की दो सदस्य यानी कि दो बेटियां मीसा भारती पाटलिपुत्रा से और रोहिणी आचार्य सारण लोकसभा सीट से चुनावी मैदान में उतरेंगी, तो इस आधिकारिक घोषणा के बाद एक बार नए सिरे से BJP ने लालू परिवार का परिवारवाद जो है उसका मुद्दा जो है वो गर्म कर दिया है और आरोप लगा रहे हैं कि दरअसल आरजेडी कोई ऐसी पार्टी नहीं है बल्कि एक फैमिली पार्टी है, परिवार की पार्टी है, जहां पर सिर्फ परिवार ही जो है वो सबसे पहले उसके बारे में सोचा जाता है। और आरोप यह भी लगाए गए कि आखिर जरूरत क्या पड़ी कि सिंगापुर में रहने वाली रोहिणी आचार्य को बिहार बुलाना पड़ा और उन्हें टिकट दिया गया है सारण लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने के लिए। यानी लालू परिवार के दो सदस्य, दोनों यानी दोनों बेटियां इस बार चुनावी मैदान में उतर रही हैं। हालांकि मीसा भारती पाटलिपुत्रा से तीसरी बार अपनी किस्मत आजमाने के लिए मैदान में उतरी हैं। पिछले दो चुनावों में 2014 और उन्नीस में उन्हें रामकृपाल यादव जो कि BJP के उम्मीदवार हैं उनके द्वारा उन्हें दोनों बार शिकस्त मिली है, लेकिन तीसरी बार एक फिर से वो जो है वो चुनावी समर में उतर चुकी हैं और रामकृपाल यादव भी एक बार फिर उनके खिलाफ मैदान में उतरे हैं। और इसी कड़ी में जब अपने संसदीय क्षेत्र में मीसा भारती प्रचार प्रसार कर रही थी तो उनसे जब सवाल पूछा गया प्रधानमंत्री के बारे में और जो देश में चल रहा है, तो उसी कड़ी में उन्होंने जो है प्रधानमंत्री पर पलटवार कर दिया और कहा कि प्रधानमंत्री जेल के सलाखों के पीछे होंगे और BJP के तमाम नेता भी बड़े जो हैं वो जेल के सलाखों के पीछे होंगे अगर इंडी गठबंधन की सरकार बन जाती है। इसके बाद BJP ने उन पर पलटवार किया है, सवाल खड़े किए हैं कि ये बौखलाहट आखिर क्यों है और कई नेताओं ने कहा है कि जो मीसा भारती हैं या फिर लालू परिवार पर हमला करते हुए ये पूछा है कि एक ज़माने में आप एक छोटे से क्वार्टर में रहते थे और आज आपकी इतनी बड़ी संपत्ति आपने अर्जित कर ली है, ये कहाँ से किया है अर्जित, कैसे अर्जित किया है। यानी कि भ्रष्टाचार को लेकर जो है लालू परिवार पर जो है वो हमला लगातार BJP के तरफ से बोला जा रहा है। लेकिन रोहिणी आचार्य के चुनावी समर में उतरने के बाद लालू परिवार एक बार फिर सवालों के घेरे में है। हालांकि तेजस्वी यादव भी जो है वो बार-बार BJP पर हमला बोल रहे हैं और जब भी प्रधानमंत्री Narendra Modi बिहार में सभा करने आते हैं तो सोशल मीडिया के जरिए वो सवाल खड़े करते हैं कि आखिर क्या BJP में या फिर एनडीए के जो घटक दल हैं उसमें परिवारवाद है या नहीं है। पहले चरण में तेजस्वी का जो दावा है वो कहते हैं कि जो तमाम जो एनडीए के उम्मीदवार हैं सब कहीं ना कहीं परिवारवाद के जो है उसमें जद में आते हैं, लेकिन यहाँ पर लालू परिवार जो है इस वक्त जो है सवालों के घेरे में है। लालू परिवार ऐसा नहीं है कि पहली बार सवालों के घेरे में है, क्योंकि परिवारवाद का मुद्दा दरअसल लालू ने पिछले महीने कह सकते हैं यानी कि मार्च में उठाया था महागठबंधन की रैली के दौरान, जब उन्होंने Narendra Modi का परिवार नहीं होने को लेकर सवाल खड़े किए थे और संतान क्यों नहीं है उनकी उसको भी लेकर सवाल खड़ा किया था, जिसके बाद प्रधानमंत्री मोदी और BJP ने एक बड़ा कैंपेन शुरू कर दिया था मोदी का परिवार। और पिछले कुछ दिनों में लगातार देखा जा रहा है कि परिवारवाद जो है इस वक्त बिहार की राजनीति में सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है और BJP के जो तमाम नेता हैं वो लालू के परिवारवाद पर सवाल खड़े कर रहे हैं। दरअसल BJP का कहना है कि आरजेडी जो है वो एक परिवार की पार्टी है और उस परिवार की पार्टी में जो तरजीह केवल परिवार के सदस्यों को दी जाती है, अगर लालू प्रसाद नहीं तो उनकी पत्नी को मुख्यमंत्री बनाया जाता है, उनके बेटे को डिप्टी सीएम बनाया जाता है, अगर मीसा भारती दो दो बार चुनाव हार जाती है लोकसभा तो उनको राज्यसभा भेजा जाता है। यानी कि इस तरीके का आरोप जो है वो लगाया जा रहा है BJP की तरफ से कि सबसे पहले परिवार ही आता है आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद के, के लिए। और इसीलिए एक बार फिर जब लालू परिवार की छठी सदस्य रोहिणी आचार्य, आपको बता दें छठी सदस्य होने जा रही हैं जो कि चुनावी समर में उतरेंगी। लालू प्रसाद इससे पहले बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, राबड़ी देवी भी बिहार की मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। मीसा भारती जो है वो इस वक्त राज्यसभा की सांसद हैं। चौथे नंबर पर बात करें तो तेज प्रताप यादव भी बिहार सरकार में मंत्री रह चुके हैं और इस वक्त वो भी विधायक हैं। और पांचवें नंबर पर बात करें तो तेजस्वी यादव खुद जो है इस वक्त नेता प्रतिपक्ष हैं, बिहार के दो दो बार उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं। और रोहिणी आचार्य के चुनावी समर में उतरने के बाद वो लालू परिवार की छठी सदस्य हो जाएंगी जो कि राजनीति में उतरने जा रही हैं। और रोहिणी ने सारण को लेकर जो है वो प्रचार प्रसार भी जो है वो जोर शोर से शुरू कर दिया है, लेकिन वो परिवारवाद के मुद्दे को लेकर रोहिणी भी लगातार BJP पर हमलावर हैं और पलटवार कर रही हैं। तो ऐसे में आज का बड़ा सवाल दरअसल परिवारवाद को लेकर ही है कि क्या जो मीसा भारती ने आरोप लगाए हैं वो क्या वाकई में उनके बातों में कोई दम है या फिर लालू परिवार इस वक्त जो है परिवारवाद के मुद्दे पर घिरता जा रहा है और इसीलिए एक तिलमिलाहट, एक बौखलाहट जो है वो साफ तौर पर नजर आ रही है। और इसीलिए मीसा भारती ने ये बड़ा हमला बोला है प्रधानमंत्री Narendra Modi और BJP पर कि अगर इंडी गठबंधन की सरकार बनती है तो प्रधानमंत्री मोदी समेत BJP के तमाम बड़े नेता जेल के सलाखों के पीछे होंगे। बहरहाल ये थी बिहार की आज की सबसे बड़ी खबर। बाकी की खबरों के लिए आप देखते रहिए Bihar Tak और मुझे आज के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।